तो हेलो दोस्तों, क्या आपको भी कैमरे के सामने बोलने में डर लगता है? जैसे कि अभी मैं बोल रहा हूँ बिना किसी डर के, तो क्या आप लोग भी कैमरे के सामने बिना डरे बोलना चाहते हैं? तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताऊंगा, ठीक है, कि वीडियो के सामने बेफिक्र होकर के बेझिझक कैसे बोलते हैं बिना किसी डर के। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, इस चैनल में आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियोज मिलती रहती हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स, यदि आपको भी कैमरे के सामने बोलने में डर लगता है, अंदर से झिझक है, ठीक है, ऐसा लगता है यार हम कैमरे के सामने क्या बोलें, जब आप कैमरे के सामने जाते हैं तो आपसे कुछ बोल ही नहीं आता, ठीक है। तो दोस्तों इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, कैसे अपने आप को सुधार सकते हैं, कैमरे के सामने कैसे अपने आप को बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि अभी बाकी यूट्यूबर्स करते हैं, मैं भी करता हूं। आप देख सकते हैं मेरे अंदर एक भी डर नहीं कैमरे के सामने बोलने का। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट से। ऑनलाइन दुनिया में यदि काम करना है, ऑनलाइन दुनिया में यानी कि डिजिटल दुनिया में, डिजिटल वर्ल्ड में हमें सक्सेसफुल होना है तो आपको कैमरे के सामने बोलना सीखना ही पड़ेगा। देखिए आप कैमरे के सामने आएंगे कैसे, मैं आपको बताता हूँ, डोंट वरी। तो देखिए जब भी आप कैमरे के सामने आए तो आपको करना क्या है, आपको एक स्क्रिप्ट लिख लेनी है कि मुझे कैमरे के सामने क्या क्या बोलना है। देखिए स्क्रिप्ट का मतलब होता है आप रफ में रफ में लिख सकते हैं, रफ और पेन लेकर के रफ रफ में लिख सकते हैं, कॉपी में लिख सकते हैं, या फिर मोबाइल में ही नोट्स होता है। तो यदि आपको पता नहीं है कि मोबाइल में नोट्स कैसे लिखते हैं, मोबाइल मोबाइल में एक एप्लीकेशन होता है नोट्स का, तो उसमें आप जा करके लिख सकते हैं, अपने स्क्रिप्ट लिख सकते हैं बोल कर भी, और हाथ से भी लिख सकते हैं टाइपिंग करके, तो किसी भी तरह लिख सकते हैं। यदि आपको मोबाइल में पसंद है तो, यदि आपको रफ में पसंद है तो रफ में भी लिख सकते हैं। तो हमेशा वीडियो शूट करने के पहले आपको एक स्क्रिप्ट तैयार करनी है। तो जब आप स्क्रिप्ट तैयार कर लेंगे, ठीक है, तो अब आपको एक टॉपिक मिल गया, क्योंकि जब आप पहले कैमरे के सामने आते रहे होंगे तो आपको लगता रहा होगा कि यार क्या बोला कैमरे के सामने, क्या नहीं बोला है ना। तो जब आप एक स्क्रिप्ट तैयार कर लेते हैं तो आपको एक पॉइंट टॉपिक मिल जाता है, आपको पॉइंट बाई पॉइंट क्या बोलना है आप वहाँ पर डाल सकते हैं। पॉइंट नंबर एक में हमको ये बोलना है, ठीक है, और दूसरा पॉइंट डाल के बोल सकते हैं। फिर तीसरा होता है, सॉरी दूसरा पॉइंट ये होता है कि आपको कैमरे के सामने डरना नहीं है। क्यों नहीं डरना? क्योंकि जब आप कैमरा के सामने जा रहे हैं तो आप डायरेक्ट लाइव थोड़ी जा रहे हैं कि यूट्यूब में आप लाइव जा रहे हैं, Facebook पेज पर लाइव जा रहे हैं या Instagram पर लाइव जा रहे हैं, मतलब कि आपको कोई देखने वाला नहीं उस टाइम पे। जब आप वीडियो शूट करते हैं तो आपको कोई भी नहीं देखता, सिर्फ आप अकेले होते हैं और आपके सामने एक मोबाइल होता है बस। तो आपको एक बात याद रखनी है कि आप जो भी गलतियां करेंगे वीडियो शूट करते समय, बोलते समय, तो आप उसको एडिट कर लेंगे। अब एडिट करना क्या होता है? एडिट का मतलब होता है कि जो भी आप वीडियो के अंदर गलतियां करते हैं, मिस्टेक्स करते हैं शूट करते समय, तो हम उनको काट सकते हैं वीडियो एडिटर एप्लीकेशन के थ्रू, ठीक है। तो उस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग उस वीडियो को जा करके देख सकते हैं कि यूट्यूब के लिए जब वीडियो बनाते हैं तो शूट करके उसे एडिट कैसे करते हैं, ठीक है। कभी भी वीडियो शूट करके डायरेक्ट यूट्यूब पर अपलोड नहीं किया जाता है, उसमें आवाज़ भी थोड़ा सा इंक्रीज करना होता है और उसमें मेंटेन भी करना होता है अपने हिसाब से, क्योंकि डायरेक्ट शूट किया हुआ वीडियो हमेशा परफेक्ट नहीं रहता है। इसलिए वीडियो एडिटर की ज़रूरत सबको होती है, जितने भी यूट्यूबर होते हैं सब कोई वीडियो एडिटर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आप, मैंने एक पूरा ट्यूटोरियल बनाया हुआ है उस उस पर, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, ठीक है। तो वहाँ से आप जाकर के सीख सकते हैं कि कैसे वीडियो को एडिट करते हैं। अब तीसरा पॉइंट ये होता है कि आपको सोचना है, मन में कल्पना करना है। मन में कल्पना मतलब आप सोचेंगे कि यार मैं यूट्यूब पर काम करूंगा, मैं यूट्यूब पर काम करना चाहता हूं और मुझे यूट्यूब पर सफल होना है, यूट्यूब पर मैं अपना एक नाम बनाऊंगा, ठीक है ना, मुझे यूट्यूब पर सफल होके नाम कमाना है। अब चौथा पॉइंट ये होता है, चौथा पॉइंट होता है प्रैक्टिस। आप स्टार्टिंग में जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, यानी कि बोलने का, भले आप यूट्यूब के लिए वीडियो नहीं बना रहे हैं बट आप अपना मोबाइल रख के और उसमें कुछ भी बोल सकते हैं। बस आप अपने सामने कैमरा रखिए या फिर मोबाइल रखिए और मोबाइल रख के आपको कुछ भी बोलते रहना है। जब भी आपको टाइम मिलता है तो बोलने की प्रैक्टिस करिए। तो आप देखेंगे कि जब आप पहले दिन बोलेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा डर लगेगा, घबराहट होगी। जब आप दूसरे दिन बोलेंगे तो भी डर लगेगा, घबराहट होगी। तीसरे दिन, लेकिन यकीन मानिए जब आप ये काम छः दिन या दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन कर लेंगे लगातार कंटिन्यू, तो फिर आप बहुत ज़्यादा बदलाव देखेंगे। आपका जो डर है कैमरे के सामने बोलने का वो धीरे धीरे बिल्कुल ही ख़त्म होता चला जाएगा। लगभग पंद्रह से बीस दिन या एक महीने में आपके कैमरे के सामने बोलने का आप, जो आपका डर है वो ख़त्म हो जाएगा पूरी तरह से। अचानक से एकदम से वीडियो के सामने का डर ख़त्म नहीं होगा। तो आपको याद रखना है, जो मैंने अभी तीन चार टिप्स बताए हैं उनको फॉलो करना है, तो आपको कैमरे के सामने डर कभी भी नहीं लगेगा। इनसे बेहतर टिप्स और कोई नहीं है। कैमरे के सामने बोलने का डर एक ही दिन में ख़त्म कर दे, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। तो आपको प्रैक्टिस ही करना है, प्रैक्टिस करने पड़ेंगे एक महीने, दो महीने, तीन महीने, ठीक है। सो आप लोग इन तीन चार टिप्स को फॉलो करिए और बाकी मैंने बता दिया है कि आपको वीडियो एडिट कैसे करना है। एक next video में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी।